इस वीडियो में हम लोग leprosy के कुष्ठ रोग के जो हैंसन डिजीज के नाम से जाना जाता है उसके नए दवाइयों के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या नई दवाइयाँ हैं। तो leprosy जो है एक अत्यंत ही डिफ़िकल्ट, जटिल प्रॉब्लम है, चैलेंजिंग प्रॉब्लम है डॉक्टर्स के लिए भी, और पूरे जो साइंटिफिक वर्ग हैं, जो रिसर्च इंस्टीट्यूशंस हैं, डब्ल्यू एच ओ हैं, उनके लिए भी ये बीमारी एक सिरदर्द के तौर पर बनी हुई है। और दुर्भाग्य की बात है कि जो अपना देश है इंडिया, ये leprosy में अभी भी दुनिया में लीड कर रहा है। मतलब जो सबसे ज़्यादा केसेस देखने को मिलते हैं वो इंडिया में देखने को मिलते हैं। और leprosy जो है एक अत्यंत ही दुख पहुंचाने वाली, पीड़ा पहुंचाने वाली, शरीर को कष्ट पहुंचाने वाली बीमारी है। Leprosy में नसें खराब हो जाती हैं, लोगों के हाथ डैमेज हो जाते हैं, हाथ टेढ़े हो जाते हैं, विकृत हो जाते हैं, हाथ पैर काम करना बंद कर देते हैं, सूनापन डेवलप हो जाता है, जिसकी वजह से रोजी रोटी कमा पाना भी व्यक्ति के लिए, मरीज के लिए मुश्किल हो जाता है। तो जो leprosy की जो पुरानी दवाइयाँ उपलब्ध हैं, जैसे कि डैप्सोन, रिफाम्पिसिन और क्लोफाजिमिन, तो ये पुरानी दवाइयाँ जो हैं ये पूर्णतया, पूर्णतया यदि कहा जाए कि हंड्रेड परसेंट ये जो डिजायरेबल इफेक्ट है डॉक्टर्स के लिए, मतलब ऐसे कह सकते हैं कि एक पूर्ण दवाई के तौर पर नहीं है, मतलब इनमें कई सारी कमियां हैं जो ये मांग कर रही हैं कि नई नई दवाइयां leprosy में समय के साथ आनी चाहिए। जैसे सबसे पहली चीज़ क्या है कि leprosy की दवाइयाँ जो एम बी एम डी टी, मतलब जो तीन दवाइयाँ हैं, डैप्सोन, क्लोफाजिमिन और रिफाम्पिसिन, ये तीनों दवाइयाँ मरीज को बहुत ही लंबे समय तक लेनी पड़ती हैं। तो ये लंबा समय कितना होता है? छः महीने हो सकता है, एक साल हो सकता है, दो साल हो सकता है। दूसरी परेशानी कि ये जो दवाइयाँ हैं कभी-कभी मरीज को सूट नहीं करती हैं, मतलब इनमें साइड इफेक्ट होते हैं और कभी-कभी ये साइड इफेक्ट अत्यंत ही खतरनाक होते हैं। जैसे डेप्सॉन की वजह से खून का बनना बंद हो जाना, डेप्सॉन की वजह से कुछ खतरनाक साइड इफेक्ट जैसे कि Stevens Johnson syndrome, dapsone hypersensitivity syndrome, DRESS syndrome, इसी तरह रिफाम्पिसिन वाली दवाई से भी ये सब साइड इफेक्ट, हालांकि अत्यंत ही असामान्य साइड इफेक्ट हैं, लेकिन कुछ केसेस में ये साइड इफेक्ट्स हैं जिससे कि ये दवाइयाँ बेकार साबित हो जाती हैं, उन मरीजों में खराब साबित हो जाती हैं, तो डॉक्टर को नई दवाइयों को ज़रूरत पड़ जाती है। तीसरी चीज़, कुछ मरीज ऐसे होते हैं कि जो इनसे रेजिस्टेंट होते हैं, मतलब ये दवाइयाँ उनमें प्रभावी ही नहीं हैं, मतलब कारगर ही नहीं है, उसे बोला जाता है रेजिस्टेंस। जैसे कि डैप्सोन रेजिस्टेंस, रिफाम्पिसिन रेजिस्टेंस, मतलब कि दवाई मरीज खा रहा है फिर भी उसका प्रभाव नहीं है बीमारी पे। तो ऐसे कंडीशन में वैज्ञानिकों को नए दवाइयों की शोध करनी पड़ रही है, रोज रोज नए दवाइयों को डेवलप करना पड़ रहा है। तो अभी डॉक्टर्स के पास कुछ ऑप्शंस उपलब्ध हो गए हैं और कुछ अच्छे ऑप्शंस भी उपलब्ध हो गए हैं, तो उनके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो जो पहली दवाई होती है जो कि एक अच्छे विकल्प के तौर पर उपलब्ध है, वो है फ्लोरोक्विनोलोन्स ग्रुप की दवाई।
तो फ्लोरोक्विनोलोन्स ग्रुप में अभी तीन दवाइयाँ leprosy के उपचार में इस्तेमाल की जा रही हैं डॉक्टर्स के द्वारा। पहली दवाई है मोक्सीफ्लॉक्सासिन, दूसरी दवाई है लीवोफ्लॉक्सासिन एंड तीसरी दवाई है ओफ्लॉक्सासिन। तो ये तीनों दवाइयाँ काफ़ी ज़्यादा कारगर पाई गई हैं रिसर्च में, लेकिन अभी इनका जो रिसर्च का डाटा है वो कम है, क्योंकि ये नई दवाइयाँ हैं और इसमें कम इस्तेमाल की गई हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे दवाइयाँ पुरानी होती जाएंगी वैसे वैसे डाटा और उपलब्ध होता जाएगा, रिसर्च पेपर और उपलब्ध होते जाएंगे, तो जो वैज्ञानिक हैं, डॉक्टर हैं, वो और ज़्यादा निष्कर्ष पे पहुंच पाएंगे। तो जो फ्लोरोक्विनोलोन्स ग्रुप की दवाइयाँ हैं ये सामान्यतः काफ़ी सेफ दवाइयों के तौर पर उभरती हैं, हालांकि कुछ कंडीशन में इनसे भी साइड इफेक्ट देखा गया है। दूसरी जो दवाई है वो है मीनोसाइक्लिन। तो मीनोसाइक्लिन जो दवाई होती है ये 100 एम जी के डोज में leprosy के मरीजों में भी इस्तेमाल की जाती है। ये दवाई इस्तेमाल करते डॉक्टरों को ठीक ठाक अनुभव हो गया है, ठीक ठाक समय हो गया है, तो काफ़ी डॉक्टर अब धीरे धीरे एम बी एम डी टी के साथ में मीनोसाइक्लिन को देने लगे हैं, साथ में कॉम्बिनेशन थेरेपी के तौर पर देने लगे हैं। दूसरी चीज़, ये जो दवाई होती है ये टेट्रासाइक्लिन ग्रुप की दवाई होती है और टेट्रासाइक्लिन ग्रुप में एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट देखा गया है, तो leprosy के रिएक्शन में भी कुछ डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करने लगे हैं। तो ये एक जो दवाई है ये बहुत ही अच्छे ऑप्शन के तौर पर उपलब्ध हो गई है। ये दवाई भी काफ़ी ज़्यादा सुरक्षित देखी गई है। कुछ विशेष परिस्थितियों में इस दवाई के भी साइड इफेक्ट देखे गए हैं। तो जैसे बाकी दवाइयों का साइड इफेक्ट हैंडल किया जाता है तो उसी तरह डॉक्टर इस दवाई का भी साइड इफेक्ट हैंडल कर लेते हैं। तीसरी दवाई है वो होती है क्लैरिथ्रोमाइसिन। तो ये दवाई जो होती है ये भी दवाई काफ़ी ज़्यादा कारगर दवाई के तौर पर उभरी है, तो इस दवाई के भी कुछ साइड इफेक्ट हैं। तो जो तीनों ग्रुप की दवाइयाँ हमने बात की, तो ये तीनों एक अच्छे विकल्प के तौर पर कम साइड इफेक्ट के साथ अब डॉक्टर के हाथ में लग गई है। तो लेकिन अभी इनके भी कुछ कॉन्स हैं, कुछ गड़बड़ीज हैं, कुछ परेशानियां इन दवाइयों से भी। तो क्या क्या परेशानी है उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। जैसे इस पे प्रश्न उठेगा कि जब पुरानी दवाइयाँ बिल्कुल जो मन को चाहिए इफेक्ट नहीं ला रही थी, कुछ कमियां रह गई थी, तो क्यों ना नई दवाई पर ही शिफ्ट हो जाया जाए। तो पहली चीज़ की दवाइयाँ अभी बहुत महंगी हैं, नई दवाइयाँ हैं और बहुत महंगी हैं। इन दवाइयों से भी कुछ साइड इफेक्ट है। तीसरी चीज़, इन दवाइयों का पुख्ता प्रमाण जो बिल्कुल श्योरिटी के साथ कहा जाता है कि दवाई कितना कारगर है, उसके लिए बहुत बड़े-बड़े रिसर्च अभी मिसिंग हैं। अभी इन दवाइयों का छोटे-छोटे रिसर्च में या कम रिसर्च में इनका प्रमाण है। हालांकि होपफुल है सिचुएशन, हाईली इफेक्टिव के तौर पर देखी गई हैं। जब ये दवाइयाँ पुरानी हो जाती हैं, जैसे इनका फुल प्रूफ पता चल जाता है कि हाँ ये दवाई बहुत ही अच्छी है, तो वो दवाई रेगुलर शेड्यूल में इंटीग्रेट हो जाती है। जैसे कि डैप्सॉन, रिफाम्पिसिन, क्लोफाजिमिन अभी 20 साल, 30, 40 साल से डॉक्टर्स इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत लंबे समय से। तो इसका एक्सपीरियंस बहुत वाइड हो गया है समय की वजह से, और करोड़ों मरीज पे इस्तेमाल होने की वजह से इसके हर एक चीज़ों के बारे में पता चल गया है, दुर्लभ से दुर्लभ साइड इफेक्ट के बारे में पता चल गया है। तो इसी तरह से जब धीरे-धीरे जो नई दवाइयाँ हैं वो भी इस्तेमाल की जाएंगी तो इनके बारे में भी सब कुछ पता चल जाएगा, जो दुर्लभ से दुर्लभ साइड इफेक्ट है वो सब भी निकल के आ जाएंगी। अब तीस चौथी चीज़ कि इन दवाइयों को कितने समय तक लेना है ये भी अब पूरी तरह से निर्णय नहीं हो पाया है। तो चूंकि कन्फ्यूज़न प्रिवेल है, मतलब कि अभी भी कन्फ्यूज़न बना हुआ है, तो जो गाइडलाइंस हैं, जो अभी अर्ली निष्कर्ष, हालांकि इसको पूर्ण निष्कर्ष नहीं कह सकते हैं, अर्ली निष्कर्ष ही कहना ठीक रहेगा। जो अर्ली निष्कर्ष निकल के आए हैं उसमें ये है कि इन दवाइयों को और ज़्यादा समय के लिए दी जाए। तो अधिकांश डॉक्टर जो नई दवाइयों वाली केसेस हैं उनको दो साल देना प्रीफर करते हैं। तो दवाइयाँ तो महंगी हैं तो कॉस्ट थेरेपी बढ़ जाती है, लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि अब हमारे पास विकल्प उपलब्ध होते जा रहे हैं। तो आने वाला समय leprosy के लिए एक अच्छा समय निकल करके आ रहा है। जैसे leprosy के मरीज़ बहुत ही ज़्यादा मन से दुखी होते हैं, ट्रीटमेंट की वजह से, leprosy की वजह से होने वाले रिएक्शन की वजह से, leprosy की वजह से होने वाले डिसेबिलिटी, जो विकलांगता है, जो डैमेज हो रही है leprosy से, मांसपेशियां सिकुड़ रही हैं, नसें खराब हो रही हैं, उससे बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं। तो ये नए नए होप अब निकल के आ रहे हैं जो कि leprosy के ट्रीटमेंट को एक नए स्तर पर लेकर के जाएंगे। Thank you.